नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका ABHISHEK Tutorial पे स्वागत करता हूं। बज चुके हैं सुबह के साढ़े छः और मैं लेकर आ गया हूं कि आपका Question Out Series के तहत Chemistry का ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे आज पार्ट कितना देखेंगे, पार्ट फाइव तक हो चुका है, पार्ट सिक्स देखेंगे Chemistry का। तो आइए वीडियो की शुरुआत जल्दी से यहाँ पे कर लेते हैं। जो लोग भी पहली बार जुड़ रहे हो उन लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी जरूर बजाना। जब तक घंटी नहीं बजाओगे यूट्यूब वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं देगा। और आपको ये भी बता दें कि जितना मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, अगर आप उतना पूर्ण तैयारी कर लेते हो, सिर्फ वी वी आई क्वेश्चन याद मत करो, पूरा क्वेश्चन याद करो, ठीक है, और आपको बहुत अच्छे मार्क्स, बहुत बहुत अच्छे मार्क्स यहाँ पे मिलने मिलेंगे, जो कि आपको सेवेंटी, एट्टी और नाइन्टी परसेंट तक में मिल सकते हैं। आप कहीं भी कोचिंग क्लासेज कर रहे हो, कोचिंग क्लासेज करो, लेकिन आप एग्ज़ाम के टाइम खुद मिलाओगे कि आपने कोचिंग क्लासेज करके कितने स्कोर, कितने क्वेश्चन आपके वहाँ आए कोचिंग क्लासेस से, और मेरे वीडियोज दो महीने देखने से आपको कितने क्वेश्चन आए और आपने कितना मार्क्स वहाँ पे किया है। तो आइए वीडियो की शुरुआत जल्दी से कर लेते हैं। तो पार्ट फाइव और पार्ट फोर में मैंने सब्जेक्टिव दिया था और फिर से पार्ट सिक्स में मैं ऑब्जेक्टिव लेकर आया हूँ। पहला क्वेश्चन है, NaCl क्रिस्टल की संरचना होती है, जो कि वी वी आई है। NaCl क्रिस्टल की संरचना होती है इसका, ठीक है, NaCl क्रिस्टल स्ट्रक्चर इज, तो क्या होगा, फलक केंद्रित, फेस सेंटर्ड, फेस सेंटर्ड फलक केंद्रित। नेक्स्ट है, घनाकार संरचना में, घनाकार संरचना में पिंड केंद्रित परमाणु की समन्वय संख्या क्या होती है? घनाकार संरचना में पिंड केंद्रित परमाणु की समन्वय संख्या क्या होती है? In body centred cubic crystal structure coordinate number of atom is, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एट, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या क्या होती है? मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या क्या होती है? मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या क्या होती है? Number of basic type of crystals are, number of basic types of crystals are, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेवन। राइट आंसर क्या होगा, सेवन। नेक्स्ट है, भौतिक अधिशोषण की दर, भौतिक अधिशोषण की दर किसके द्वारा बढ़ता है? भौतिक अधिशोषण की दर किसके द्वारा बढ़ता है? तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा तापक्रम घटाकर, तापक्रम को क्या कर घटाकर, decrease in temperature, decrease in temperature. Next है, वेग स्थिरांक के का मान निर्भर करता है। वेग स्थिरांक के का मान किस पर निर्भर करता है? The value of velocity constant of reaction depends on, ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है टेम्परेचर पर, तापक्रम पर निर्भर करता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स और सेवन भी भी आई है। नेक्स्ट है आपका लोहा एक, लोहा क्या है? तो लोहा एक आयरन इज, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस, फेरो चुंबकीय पदार्थ। लोहा क्या है? फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस है। और ये सब्जेक्टिव में मैं बता चुका हूँ कि पैरामैग्नेटिक क्या होता है, फेरोमैग्नेटिक क्या होता है, ठीक है, और फेरीमैग्नेटिक क्या होता है, ये सब कुछ मैं बता चुका हूँ सब्जेक्टिव वाले वीडियो में भी। नेक्स्ट है आपका जो भी ए भी बी भी आई है, आर्हेनियस समीकरण क्या है? आर्हेनियस इक्वेशन इज, तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन जो है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं है? Which of the following is not a colligative property, तो इसका राइट आंसर होगा परासरण दाब, ऑस्मोटिक प्रेशर। नेक्स्ट है विद्युत अपघटन होता है, जो कि वीवीआई है, विद्युत अपघटन होता है, इलेक्ट्रोलाइसिस इज यूज्ड इन, विद्युत अपघटन का उपयोग क्या होता है? तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा नाइन नंबर का विद्युत शोधन और विद्युत लेपन दोनों होगा, यानी ए और बी दोनों होगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है जल के साबुन के कोलाइडी कण होते हैं, वीवीआई है, जल के साबुन के कोलाइडी कण होते हैं, जल के साबुन के कोलाइडी कण होते हैं, colloidal particles of soap in water is, तो क्या होगा? ऋणावेशित, निगेटिव चार्ज्ड। नेक्स्ट है दूध है, दूध क्या है? दूध है, तो यहाँ पे देख लेते हैं मिल्क इज, इसका राइट आंसर यहाँ पे जो हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे राइट आंसर इसका बता देते हैं, इसका हो जाएगा dispersion of fat, dispersion of fat, ठीक है, dispersion of fat option number B. Next है ट्वेल्व नंबर का सी एच आई थ्री का प्रतिरोधी प्रभाव क्या है? सी एच आई थ्री का प्रतिरोधी प्रभाव क्या है? मुक्त आयोडीन के कारण, ठीक है, मुक्त आयोडीन के कारण live version at the antiseptic action of C H I three is due to क्या हो जाएगा? लाइव वर्शन। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन एक सेकेंडरी एक सेकेंडरी एल्किल हैलाइड है? Which of the following is a secondary alkyl halide? तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा isopropyl chloride, isopropyl chloride.
Doubtnut बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, बस आपको इस क्वेश्चन का फोटो लेना है, क्वेश्चन को क्रॉप करना है और पाँच सेकंड के अंदर अंदर उस क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE, Bihar, UP, Maharashtra, Rajasthan, MP किसी अन्य बोर्ड का हो, चाहे IIT-JEE NEET या क्लास सिक्स से बारहवीं का सवाल हो, इन सब का जवाब डाउटनट ऐप पर या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, biology, math, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे आपको डाउटनट पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास नौवीं से बारहवीं के बच्चों के लिए चल रही है English और Hindi Medium में Live Classes, यानी आप पूरी पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पर। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे डाउटनट ऐप पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए और डाउटनट ऐप को इंस्टॉल कीजिए।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 14, C F two C L two का उपयोग होता है। C F two C L two का उपयोग किस में होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, रेफ्री रेफ्रिजरेंट में, ठीक है। नेक्स्ट है और, और ये जो है और ये जो है आपका क्या है, वीवीआई है। नेक्स्ट है एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड का अल्कोहल में बदल जाता है। एल्किल हैलाइड अल्कोहल में बदल जाता है किस लिए? सब्स्टिट्यूशन के द्वारा, सब्स्टिट्यूशन के द्वारा ऑप्शन नंबर डी, सब्स्टिट्यूशन के द्वारा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है आपका लुइकस परीक्षण का उपयोग होता है। लुइकस परीक्षण का उपयोग होता है वीवीआई, लुइकस परीक्षण का उपयोग होता है ऑप्शन नंबर सी, अल्कोहलों को विभेद करने में। Lucas test used in distinguish alcohol, ठीक है, ठीक है। 16 का राइट आंसर क्या हो गया? अल्कोहल। नेक्स्ट है फेहलिंग परीक्षण किसके लिए धनात्मक होगा? फेहलिंग परीक्षण किसके लिए धनात्मक होगा? तो राइट आंसर होगा Fehling is test is positive for क्या होगा? एसिल्टी एसिल्टिडाइड, ठीक है। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में किसके एल्डोल संघनन नहीं होगा? Which of the following will not undergo aldol condensation, ठीक है। तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, बेंजिल्डिहाइड, ठीक है, क्या हो जाएगा? Benzaldehyde, option number C. Next है कार्बन का सामान्य सूत्र, ठीक है, ये भी आपका वीवीआई है, इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, option number A, option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है ग्लूकोज ऑब्जेक्टिव, ये वीवीआई है। ग्लूकोज की वलय संरचना में कायरल कार्बन परमाणु की संख्या क्या है? ग्लूकोज की वलय संरचना में कायरल कार्बन परमाणु की संख्या क्या है? तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट है किस ग्रुप के तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है? वीवीआई है और इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी ब्लॉक, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा D block. Which block element are known as transition element, transition element D block को कहा जाता है और ये भी वीवीआई है। सोडियम आवर्त 22 भी वीवीआई है। सोडियम आवर्त सारणी में किस ग्रुप का सदस्य है? Sodium is member of which group in periodic table. तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा group one A, option number A, option number A. Next है एक्स ई एफ फोर का आकार होता है, वी वी आई ये भी है और इसका राइट आंसर है आपका, ठीक है, square planar, square planar, option number B. Next है आपका निम्नलिखित में से कौन सी धातु प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है और ये भी वीवीआई है। तो कौन सी धातु जो है वो मुक्त अवस्था में पाई जाती है? Which one of the following element is found in free state, free state in nature. तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, आप लोग भी जान सकते हो इसका क्या होता है, गोल्ड, ठीक है, सोना। नेक्स्ट है निम्नलिखित में कौन क्षारीय भूमिज तत्व है? कौन क्षारीय भूमिज तत्व है? ठीक है, इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, कैल्शियम। आप लोग जो नोट्स बना रहे हैं, ठीक है, जितना मैं बता रहा हूँ क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन का नोट्स बनाइए, ठीक है। ऐसा नहीं बहुत लोग शॉर्टकट क्या मार रहे हैं कि जो वीवीआई बोल रहा हूँ वो लिखते हैं आराम से सो जाते हैं, ऐसा नहीं करना, टोटल क्वेश्चन का बनाना, ठीक है, टोटल क्वेश्चन का बनाना, टोटल की याद करो, आपका ही फायदा होगा, मैं बार बार बोल रहा हूँ। नेक्स्ट है निम्नलिखित में कौन सा धातु साधारण तापक्रम पर द्रव होता है? ठीक है, आप कहीं भी तैयारी कर रहे हैं, तैयारी कीजिए, लेकिन जितना मैं बता रहा हूँ हंड्रेड परसेंट जितना मैं बता रहा हूँ वो उतना जो है, बहुत लोग अगर कहीं भी पढ़ाई नहीं कर रहे हो तो सिर्फ और सिर्फ मेरी वीडियोज़ भी देख सकते हो और आपकी तैयारी हो जाएगी, ठीक है। क्योंकि मैं सभी सब्जेक्ट की, जिस सब्जेक्ट की मैं दे रहा हूँ कम से कम उस सब्जेक्ट की अभी मेरी वीडियोज़ से ही तैयारी करो, क्योंकि मैं सभी सब्जेक्ट की यहाँ पे शुरू करने वाला हूँ बहुत जल्द। अभी तीन सब्जेक्ट चल रहा है, Chemistry चल रहा है जो कि आप देख रहे हैं सुबह के साढ़े छः में, Hindi चल रहा है सुबह दस बजे और English चल रहा है शाम के साढ़े छः बजे। अभी तीन सब्जेक्ट फिलहाल चल रहा है, जल्द ही बायोलॉजी और फिजिक्स में शुरू करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो बस बने रहिए इस चैनल पे। नेक्स्ट है, और अपने दोस्तों को भी बताइए निम्नलिखित में कौन सा धातु एस टी पी पर द्रव होता है, और ये भी वी वी आई है। एस टी पी पर द्रव कौन सा धातु होता है? Which one of the metal is liquid at normal temperature. तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B mercury, option number B पारा मरकरी। नेक्स्ट है, और ये भी आपका वीवीआई है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो भी आपका वीवीआई है, ठीक है। क्वेश्चन है H O C H two C H two O H का आई यू पी सी नेम बताइए। H O C H two और C H two C H two O H का आईयूपीएसी नेम बताइए, तो इसका हो जाएगा IUPAC name ethane one two diol, ethane one two diol, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन और है, वो भी देख लीजिए। प्रतिरक्षी सॉल होते हैं, प्रतिरक्षी सॉल होते हैं, ये भी भी आई है, तो क्या होगा? विलायक स्नेही। प्रतिरक्षी सॉल होते हैं, क्या होते हैं? विलायक स्नेही, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, option number A lyophilic, option number A क्या हो जाएगा? ठीक है, लायोफिलिक। तो ये हो गए आपके यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे मैं ऑब्जेक्टिव का दिया हूँ, और आज की वीवीआई क्वेश्चन मैंने करीब छः से सात किए हैं, ठीक है। तो वो लोग पूरा ज़रूर आप लोग नोट्स तैयार करें, आप लोग पूरा ऑप्शन नहीं लिख सकते हैं तो क्वेश्चन लिखकर उसके सामने आंसर लिखकर याद कर सकते हैं। 27, 28 क्वेश्चन लिखने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, नहीं याद करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। बिलीव करें 100% आप लोग का 70 टू 80% मार्क्स मेरे वीडियोज़ देखकर सिर्फ याद करने से ही आ जाएंगे, ठीक है, जो कि किसी भी कोचिंग क्लास में इतनी गारंटी के साथ आपको तैयारी नहीं कराएगा, ठीक है। कोई भी कोचिंग क्लास ये नहीं बोलता है कि मैं गारंटी लेता हूँ कि मैं जो पढ़ा रहा हूँ उसमें 70-80% आपका मार्क्स आ जाएगा। अगर ऐसा होता तो सभी कोचिंग के बच्चे आज 70 और 80% लाते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं गारंटी दे रहा हूँ कि जो भी मेरी वीडियोज़ ईमानदारी से डेली देख रहे हैं, डेली नियमता देखते हैं, टाइम के साथ देखते हैं और उसी दिन याद कर लेते हैं, टोटल क्वेश्चन याद कर रहे हैं, उनको 70 क्या 80%, 70-80% मार्क्स लाने से यहाँ पे कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। बिल्कुल लिख के ले लो, उनका 70 टू 80% मार्क्स यहाँ पे आएगा। तो बस बने रहिए इस चैनल पे, और आप लोगों से बार बार बोल रहा हूँ वीडियोज को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लेकिन आप लोग नहीं कर रहे हो, ठीक है। जब तक इस बार वीडियोज ज़्यादा शेयर नहीं होगा, ठीक है, एक वीडियोज पे कम से कम 5000 व्यूज़ नहीं आएंगे, ठीक है। मैं जो है सिर्फ 3 सब्जेक्ट अभी चलाता रहूँगा, Chemistry, Hindi, English. जब तक एक वीडियोज पे 5000 व्यूज नहीं पूरेंगे, मैं नेक्स्ट फिजिक्स का सीरीज यहाँ पे शुरू नहीं कर लूँगा, जब तक 5000 व्यूज का आप लोग क्राइटेरिया पूरा नहीं करते हैं। बस मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.